हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel M K science classes पर। दोस्तों, आज जो हमारी क्लास रहेगी वो बायोलॉजी की रहेगी और इसमें लगभग जो क्वेश्चंस रहेंगे वो लगभग आपके 500 क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। मेरे दोस्तों देखिए, पहला क्वेश्चन बड़ा आसान क्वेश्चन है कि मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? मतलब ऑक्सीजन जो होती है मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत होती है? तो दोस्तों 35% बिल्कुल नहीं, 43 बिल्कुल नहीं, 55 बिल्कुल नहीं। इसका आंसर जो होगा वो 50%, मतलब आधे का जो परसेंट होता है वो किसका परसेंट होता है? ऑक्सीजन का, और बाकी की जो होती है अन्य गैसेज होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखें, इसका आंसर क्या होगा? बी होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? जो आयरन जो होता है, मनुष्य के शरीर को आयरन की जरूरत होती है, आपने सुना होगा हीमोग्लोबिन जो होता है लाल रक्त के अंदर होता है, आरबीसी के अंदर होता है, तो लोहे की जो जरूरत होती है वो किससे प्राप्त होगी? तो देखिए दोस्तों, दूध से नहीं होती है सर जी, मछली से नहीं होती है मेरे दोस्तों, पनीर से बिल्कुल नहीं होती, तो पालक से होगी। किससे होगी? जो आपका पालक होता है उससे क्या मिलता है? आपको आयरन मिलता है। आयरन मतलब एफ हम बोलते हैं, एफ को बोलते हैं आयरन। ठीक है जी, आयरन बोलते हैं दोस्तों, ध्यान रखें विशेष तौर पर, तो ध्यान रखना आयरन मिलता है आपका पालक से, या हम कह सकते हैं आपकी हरी पत्तीदार सब्जियां, जितनी भी आपकी हरी पत्तीदार सब्जियां रहेंगी उन हरी पत्तीदार सब्जियों से आपको क्या मिलेगा? आपको क्या मिलेगा? आपको आयरन मिलेगा, जिसमें आप क्या कह सकते हो? आप कह सकते हो पालक कह सकते हो, ठीक है जी, कद्दू आप कह सकते हैं, ये सभी क्या होते हैं आपका तोरई जो होती है ये भी आपका होता है, ये भी आपकी हरी सब्जी होती है। तो जितनी भी आपकी हरी सब्जियां होती हैं आपके में क्या होता है? आयरन होता है। ठीक है दोस्तों, आपको समझ में आएगा क्वेश्चन। जल्दी से फटाफट अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? जल्दी से फटाफट से कमेंट करके बताइए मेरे दोस्तों। और जो बच्चा मेरा भाई जो अभी नया जुड़ा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को शेयर करे भाई। चलते हैं, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो देखिए बेटा, ये दोस्तों यकृत जो होता है लीवर हम कह सकते हैं, और भाई साहब ये होता है आपका फिश कॉड लिवर ऑयल हम कह सकते हैं, फिश कॉड लिवर ऑयल होता है, मछली के जिगर का तेल हम कह सकते हैं। तो उसमें किसकी प्रचुरता होती है? तो विटामिन मेरे दोस्तों वो होता है विटामिन डी। विटामिन डी का जल्दी से फटाफट से आप साइंटिफिक नाम बता दीजिए, विटामिन ए का बता दीजिए। तो देखिए दोस्तों, एक होता है रेटिनॉल, क्या होता है? रेटिनॉल। क्या होता है दोस्तों? रेटिनॉल होता है। विटामिन ई का क्या होता है? इसको हम बोलते हैं <clears throat> tocopherol. क्या होता है? टोकोफेरॉल। और सी क्या होता है? इसका होता है आपका एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या होता है? एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक एसिड। और विटामिन का डी का होता है कैल्सी, कैल्सीफेरॉल मेरे भाई। तो देखिए सभी का रासायनिक नाम मैंने यहाँ लिखा हुआ है, जल्दी से राइट डाउन कर लीजिए। ए का रेटिनॉल, ई का टोकोफेरॉल, सी का क्या होता है एस्कॉर्बिक अम्ल, और डी का क्या होता है कैल्सीफेरॉल। तो यहाँ कहा गया है मछली के जिगर तेल में किसकी प्रचुरता नहीं होती? विटामिन किसकी प्रचुरता होती है? तो विटामिन डी की। किसकी होती है? विटामिन डी की प्रचुरता होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम रूप है? किसमें सबसे ज्यादा आयोडीन पाया जाता है? तो ध्यान रखना भाई साहब, नमक किसमें पाया जाएगा? मूली में, सेम में, शैवाल में, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखना, ना ये होगा, ना ये होगा, ना ये होगा, तो क्या होगा? सेल, शैवाल होगा, जिसको हम बोलते हैं एल्गी। क्या बोलते हैं? एल्गी जो होता है, एल्गी के अंदर क्या पाया जाता है मेरे दोस्तों? एल्गी के अंदर क्या पाया जाता है? आपका आयोडीन पाया जाता है, नमक पाया जाता है। विशेष तौर पर ध्यान रखें, जो समुद्री घास होती है, ठीक है जी, जो एल्गी होती है, समुद्री एल्गी जो होती है, उसमें सबसे ज़्यादा क्या पाया जाएगा? आपका आयोडीन पाया जाता है। अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। <clears throat> समझ में आ रहा होगा भाई दोस्तों। तो विटामिन ई का रासायनिक नाम, जो केमिकल या रासायनिक नाम जो होता है वो क्या नाम होता है? तो रासायनिक नाम ई का क्या होता है? तो दोस्तों देखिए, अभी पिछले में मैंने बताया है, पिछले क्वेश्चन में, तो विटामिन ई का क्या होता है? तो विटामिन ई, तो उसको क्या किया जाता है? टोका जाएगा, तो टोकोफेरोलॉजिक होता है। जब विटामिन ई होगा उसकी कमी से रोग होता है बांझपन, इनफर्टिलिटी, नपुंसकता। और भाई साहब विटामिन ई की कमी से नपुंसकता हो जाएगा, तो ध्यान रखना हमारे बांझपन, बांझ जो औरत होती है समाज में, उसको क्या किया जाता है? टोका जाता है, तो टोकोफेरोल हो गया। क्या हो गया? टोकोफेरोल हो गया। राइबोफ्लेविन जो होता है ये क्या होता है? विटामिन बी टू का पार्ट होता है। और रेटिनॉल जो होता है ये आपको किस का होता है? जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, विटामिन ए का नाम होता है। ठीक है जी दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ा शानदार और मजेदार क्वेश्चन रहेगा। विटामिन डी के सर्जन में निम्नलिखित में से कौन पाया जाता है? विटामिन डी बनाना है तो उसमें क्या रहेगा भाई साहब? फॉलिक अम्ल रहेगा, कैल्सीफेरोल रहेगा या फिर रेटिनॉल रहेगा। इसका मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं दोस्तों, इसमें क्वेश्चन थोड़ा गलत किया हुआ है। इसका मतलब है विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है, ये कहना चाह रहा है। तो ध्यान रखना विटामिन डी का रासायनिक नाम जो होगा वो क्या होगा? कैल्सीफेरोल। पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया calciferol, vitamin A retinol, folic अम्ल जो होगा वो किसका होता है? फॉलिक एसिड जो होता है वो होता है विटामिन बी का पार्ट होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? दांत किस चीज के बने होते हैं दोस्तों? तो दांत बने होते हैं कैल्शियम के। किसके बने होते हैं? कैल्शियम के बने होते हैं, जिसको हम बोलते हैं सी ए, वैसे बने होते हैं कैल्शियम फॉस्फेट के। किसके बने होते हैं? Calcium phosphate, C A P O four. किसके बने होते हैं? कैल्शियम फॉस्फेट के आपके दांत बने होते हैं सी ए पी ओ फोर दोस्तों। ठीक है, तो ध्यान रखें भाई, आपके एडल्टहुड की हम दांतों की संख्या बात करें तो एडल्टहुड होगा, और एडल्टहुड में आपके कितने दांत होते हैं जी? एडल्ट जो होता है, एडल्टहुड में कितने दांत होते हैं? तो एडल्टहुड में होते हैं आपके थर्टी टू, बत्तीस। और चाइल्डहुड की हम बात करें, चाइल्डहुड में कितने दांत होते हैं? तो चाइल्डहुड में होते हैं आपके बीस दांत। ठीक है बच्चों, ध्यान रखें, बच्चे में कौन से दांत नहीं होते? प्रीमोलर नहीं होते हैं सर जी। ध्यान रखना टोटल दांत कितने आते हैं? टोटल टीथ मनुष्य के पूरे जीवन काल में टोटल टीथ कितने होते हैं? तो वो आते हैं सर जी बावन। कितने आते हैं दांत? दो पार्ट पार्टों में डिवाइड होते हैं, कौन सा? टेम्परेरी और परमानेंट। तो जल्दी से फटाफट से आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें भाई। और इस दांतों का जो टॉपिक है, मैंने पिछली वीडियो बनाई हुई है, उसमें जाकर से फटाफट से देखिए। ठीक है जी, आगे चलते हैं।
मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो विटामिन किसकी वजह से रक्त का थक्का बनेगा? ब्लड का क्लॉट किसके कारण बनेगा? ब्लड क्लॉट जो बनेगा, ठीक है जी। रक्त का थक्का क्या होता है? ब्लड क्लॉट। तो विटामिन ए वन, ई, के या डी। तो ध्यान रखना विटामिन के की वजह से क्या होता है? विटामिन के की वजह से रक्त का थक्का बनता है। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनेगा। रक्त का थक्का बनाने में ब्लड ब्लड क्लॉटिंग में बहुत सारे हेल्पफुल होते हैं जो आपके प्रोटीन भी होते हैं। जैसे आपने सुना होगा एक फाइब्रोनोजन प्रोटीन होता है, रक्त के अंदर होता है, ये भी रक्त का थक्का जमने में सहायक होता है। विटामिन के हेल्पफुल होता है, ठीक है जी। बहुत सारे ऐसे विटामिन होते हैं। चलिए आगे चलते हैं, ब्लड के अंदर होते हैं। <clears throat> थ्रोम्बिन भी होता है, प्रोथ्रोम्बिन भी होता है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खनिज आवश्यक है? मतलब हृदय की धड़कन को नियंत्रित करना है तो कौन सा तत्व होता है? पोटेशियम, क्लोरीन, ब्रोमीन। नहीं जी, इनका मतलब कुछ नहीं होता है। इसका आंसर जो होता है वो कौन सा होता है? पोटेशियम। पोटेशियम जो होता है हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाला एक क्या होता है? खनिज होता है, मिनरल्स होता है। इन मिनरल्स की आपको आवश्यकता होती है। ध्यान रखना आपको आयरन की, कैल्शियम की, मैग्नीशियम की, ठीक है जी, पोटेशियम की, इनकी सभी की आपको जरूरत होती है शरीर को। अब सर जी हम वैसे तो नहीं यूज करते, तो ध्यान रखना ब्लड के अंदर ये सारी चीज़ें मिलती हैं और जहाँ जहाँ जिस जिसकी जरूरत होती है शरीर के अंदर वो चीज़ें चलती रहती है। ठीक है जी दोस्तों, तो ध्यान रखें आपका। हम वैसे तो हम लोहा नहीं खाते, तो सब्जियों के खाने के माध्यम से हम क्या करते हैं, इन चीज़ों को लेते रहते हैं। निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? अब दांतों का क्षय होना लगता है या फिर दांतों का खराब होना, विकृति का मतलब खराब होना, तो किस तत्व के संबंधों से दांतों की विकृति होती जाती है? आयोडीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन या फिर क्लोरीन। तो ध्यान रखना आयोडीन से आयोडीन की अवस्था होती है भाई साहब, ध्यान रखना कौन सा होता है? फ्लोरीन। तो फ्लोरीन के तत्व की क्या होता है, संबंध होता है, तो दांतों की विकृति डालता है या फिर दांत खराब होने लगते हैं। ठीक है दोस्तों, मुंह का पीएच मान यदि 5.5 से कम हो जाए, 5.5 से पीएच मान, मुंह का पीएच मान 5.5 से कम हो जाए तो भी दांतों का क्षय होने लगता है दोस्तों। ठीक है जी, जल्दी से कमेंट में बता दीजिए मुंह का पीएच मान कितना होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ा शानदार क्वेश्चन, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है शायद आपको। तो पालक में पत्तों में सबसे ज्यादा किसकी मात्रा अधिक होती है? तो विटामिन की बिल्कुल नहीं होती सर जी, कार्बोहाइड्रेट्स की बिल्कुल नहीं होती सर जी, आयरन की, हाँ जी आयरन की होती है, कौन सी होती है? आयरन, तो फैट का नहीं होता। ठीक है जी, तो ध्यान रखें आपका जो पालक के पत्ते होते हैं या फिर हरी पत्तेदार जितनी सब्जियां होंगी आपको सभी को क्या मिलेगा? आयरन मिलेगा, प्लस गुड़ से भी मिलता है आपको आयरन, ध्यान रखना गुड़ से भी मिलता है, गुड़ से। सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? मतलब कि आपके जो महासागर है, सागरों में जो आपके छोटे छोटे एल्गी होती है, काई होती है, जो छोटे मोटे पौधे होते हैं, उसमें किसकी अधिकता से ज़्यादा होती है, क्या महत्वपूर्ण ज़्यादा होता है उसमें? तो ध्यान रखना उसमें जो समुद्र होता है वो कैसा होता है? खारा होता है, नमकीन होता है, नमकीन होगा तो ना आयोडीन होगा, क्या होगा भाई साहब? आयोडीन की अधिकता होगी। किसकी होगी? आयोडीन की अधिकता होगी। इसी वजह से आपको बोला जाता है कि भाई साहब क्या खाएं, आयोडीन युक्त नमक खाएं। आजकल तो आपके टूथपेस्ट में भी क्या आता है, नमक आता है भाई। अगला क्वेश्चन है भाई साहब थर्टीन क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसकी कमी से दंत क्षय होगा? मतलब दांतों का क्षय किसके कारण होगा? फ्लोरीन के कारण, तांबा के कारण, जिंक के कारण या फिर लोह के कारण। तो ध्यान रखना विशेष तौर पर किसके कारण होगा भाई साहब, इसकी कमी के कारण होगा, दांतों का क्षय होने लगता है। ठीक है दोस्तों, ठीक है भाई, दांतों का क्षय होने लगा। ठीक है दोस्तों, ठीक है जी, चलिए आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, किसमें भरपूर लोहा तत्व पाया जाता है? सबसे ज्यादा लोहे की मात्रा किसमें होती है? दूध में, अंडे में, नारंगी में या फिर हरी सब्जियों में? तो अभी मैंने बताया हरी सब्जियों में क्या होता है, सबसे ज्यादा आयरन की उपस्थिति होती है भाई। ठीक है जी, दूध से आपको प्रोटीन मिलेगा, अंडे से आपको प्रोटीन मिलेगा और नारंगी से आपको क्या मिलेगा भाई जी? आपको मिलेगा, देखिए यहाँ से आपको प्रोटीन प्राप्त होगा, इससे भी आपको प्रोटीन मिलेगा और दोस्तों इससे आपको क्या मिलेगा? ये मिलेगा आपका सिट्रिक एसिड, सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक एसिड होता है तो इससे मिलता है नारंगी से। हरी पत्तेदार सब्जी उसका मिलेगा लोहा मिलता है मेरे भाई। अगला क्वेश्चन बड़ा आसान क्वेश्चन, जापानी एनसेफलाइटिस का कारण होता है, एक रोग होता है, डिसीज होती है, किसके कारण होती है दोस्तों? तो दोस्तों ये होती है विषाणु के कारण। किसके कारण होगी? विषाणु वायरस के कारण। किसके कारण होती है? वायरस के कारण आपका क्या होगा? जापानी एनसेफलाइटिस एक डिसीज होती है। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन, इनमें से वसा कौन विलय नहीं होता है? मतलब इनमें से वसा में कौन सा विलय नहीं है, वसा में घुलनशील नहीं है। तो विशेष तौर पर ध्यान रखें, वसा को फैट बोला जाता है, फैट विलय का मतलब डिजोल्व हम कह सकते हैं, घुलना कह सकते हैं, ठीक है जी, डिजोल्व हम कह सकते हैं या फिर आपका सॉल्युबल हम बोल सकते हैं। तो ध्यान रखना भाई साहब, विटामिन बी और सी, बी और सी जो होते हैं ये तो जल में घुलनशील हैं, जल में घुलनशील इसमें होती हैं, ये तो जल में घुलनशील है भाई। और बाकी की बचती है के, ई, डी और ए, ये विटामिन बचती हैं। और ये विटामिन जो होती है ये होती है आपकी फैट में। तो देख लीजिए भाई साहब, ये फैट में घुलेंगी। तो इनमें से वसा में घुलनशील नहीं होता है, तो भाई वसा में तो के ई डी घुल जाएंगी, तो के ई डी इसमें से जो बचता है उसको काट दो, बिल्कुल डी नहीं है सर जी, ठीक है जी, ए भी नहीं है सर जी, बचता है बी और सी, तो बी और सी जल में घुलनशील है, तो ये जल में घुल जाएंगे, तो कौन सा होगा? बी और सी। कौन सा हो गया? बी और सी, इसका आंसर हो जाता है मेरे दोस्तों। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कैसीन दूध होता है, कैसीन जो दुग्ध होता है वो कैसा होता है? शर्करा वाला होता है, प्रोटीन का होता है या वसा होता है? तो भैया कैसीन दूध जो होता है ये क्या है? कैसीन दूध जो होती है ये एक प्रकार से क्या होता है दोस्तों? प्रोटीन होता है। कैसीन प्रोटीन होता है और कैसीन प्रोटीन दूध के अंदर होता है और इस कैसीन प्रोटीन का पाचन करने के लिए एक एंजाइम होता है, एंजाइम का नाम होता है, एंजाइम क्या होता है? एक एंजाइम होता है, एक एंजाइम का नाम है जिसका नाम होता है रेनिन। क्या नाम है? एक रेनिन एंजाइम होता है भाई, और इसका काम होता है दूध की प्रोटीन, कौन सी प्रोटीन? कैसीन प्रोटीन का पाचन करना। ठीक है दोस्तों, कौन सा होता है? एंजाइम होता है, रेनिन एंजाइम होता है जिसका काम होता है दूध की प्रोटीन का पाचन करना। ईईजी जिस अंग की कार्यप्रणाली प्रकट करता है वो कौन सा होता है? तो ध्यान रखना ईईजी जो होता है भाई साहब इसकी फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रो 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 एनसीफेलोग्राफ।
ठीक है जी, इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफ ये होता है ब्रेन का, किसका होता है? ब्रेन का टेस्ट किया जाता है। इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफ ये ईईजी जो होता है ये ब्रेन का टेस्ट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, जल्दी से मुझे बता दीजिए स्टडी ऑफ, यदि हम लीवर की स्टडी की बात करें, study of, study of liver, तो लीवर की स्टडी क्या कहती है भाई साहब, जल्दी से बताइए। और study of heart, study of heart comment में बता दीजिए फटाफट। स्टडी ऑफ हार्ट क्या होता है? कार्डियोलॉजी होता है। स्टडी ऑफ लीवर क्या होता है, जल्दी से बता दीजिए मुझे। स्टडी ऑफ लीवर क्या होता है? हेपनो क्या होता है? हेप्टोलॉजी क्या होता है? हेप्टोलॉजी होता है किसका? लीवर का। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है, मतलब मनुष्य के शरीर में जो बीमारी आती है उसको रोकने में हेल्पफुल कौन होता है? Vitamin A, vitamin B one, vitamin C, vitamin D. तो भाई संक्रमण को रोकता है विटामिन ए। कौन सा रोकता है? विटामिन ए जो होता है, विटामिन ए संक्रमण को, बीमारियों को रोकने का काम करेगा। अगला क्वेश्चन है बीस, किस तत्व की कमी के कारण घेंगा रोग होता है? तो आपको सभी को पता होगा घेंगा रोग होता है गलखंड या गलघेंटुआ जो रोग होता है गले के अंदर होता है, तो ध्यान रखें ये होता है आपका आयोडीन की कमी से। ठीक है जी, आज तो नहीं है, पहले समय में जो हमारे पशु होते थे उनको जो हमारे बड़े बूढ़े होते थे वो क्या करते थे पता है? नमक खिलाते थे। वो इसी वजह से खिलाते थे जिससे इनको क्या होता है, गले का कोई रोग ना हो, इनमें आयोडीन की कमी पूरी होती रहे, इसी वजह से नमक खिलाते थे। तो ध्यान रखें आज के समय में कोई भी साबुत नमक नहीं खाता है। पहले समय में साबुत नमक खाते थे, उस समय में ये बीमारी ज़्यादा होती थी। अब के समय में क्या हुआ है, जो आपका नमक आ रहा है वो आयोडीन युक्त नमक आता है, जिसकी वजह से ये रोग बहुत ही कम मात्रा में होते हैं। हालांकि ये जो बीमार हो सकता है वो व्यक्ति जो स्मोकिंग करता है, ड्रिंक करता है, शायद उसको भी ये बीमारी हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप्स है। तो जो आपके कैंसर के उपचार के लिए होता है वो होता है कोबाल्ट सिक्सटी, सभी को पता होगा कौन सा होता है, कोबाल्ट, कोबाल्ट सिक्सटी जो होता है मेरे दोस्तों, कोबाल्ट सिक्सटी जो होता है ये आपके कैंसर के उपचार के लिए किया जाता है। आप जल्दी से इनका बता दीजिए, फास्फोरस थर्टी होता है, थर्टी टू होता है, या फिर कार्बन होता है, इसको हम बोलते हैं कार्बन डेटिंग। क्या बोलते हैं? कार्बन डेटिंग, इसको कार्बन डेटिंग बोलते हैं, या जीवाश्म ईंधनों की उम्र का पता लगाना, जीवाश्म ईंधनों, ईंधनों की उम्र का पता, उम्र का पता लगाया जाता है, वो इससे लगाया जाता है, जीवाश्म ईंधनों की उम्र का पता लगाना है। ठीक है जी, तो ध्यान रखना कार्बन डेटिंग किया जाता है, किसी की उम्र लगाया जाता है। जल्दी से मुझे बता दीजिए पेड़ों की उम्र कैसे पता ही लगाई जाती है? पेड़ों की उम्र, तो पेड़ों की उम्र पता लगाई जाती है भाई साहब, ये होते हैं वार्षिक वलय। क्या बोलते हैं? वार्षिक वलय हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एनुअल रिंग। क्या बोला जाता है? Annual ring. इस प्रकार से एनुअल रिंग होता है, ऐसे पेड़ होता है ना, कभी आपने पेड़ कटता हुआ देखा होगा तो ऐसा पेड़ होता है, जितने ये रिंग होंगे उतनी उम्र होगी, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इस छः या सात साल का पेड़ होगा। ठीक है जी दोस्तों, ध्यान रखना, तो एनुअल रिंग बोलते हैं। अगला क्वेश्चन बड़ा मजेदार क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन सुनिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग रक्तदान द्वारा नहीं फैलता? मतलब रक्त हम दान करते हैं किसी को तो उससे नहीं फैलेगा, रक्त के द्वारा दान देने से नहीं फैलेगा।
हेपेटाइटिस, टाइफाइड, मलेरिया हो सकता है, हेपेटाइटिस मलेरिया हो सकता है, तो ध्यान रखना कौन सा होगा, टाइफाइड जो होगा वो रक्त देने से, डोनेट करने से कभी भी नहीं होता है, टाइफाइड जो होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, sunshine vitamin, sunshine, sunshine vitamin, sunshine, sunshine vitamin, sunshine vitamin कौन सा होगा? Vitamin A, vitamin E, vitamin K, vitamin D. तो दोस्तों जो सनशाइन विटामिन होता है विटामिन डी होता है, क्योंकि सूर्य से मिलता है विटामिन डी मिलता है। जल्दी से फटाफट से बता दिए विटामिन डी किसमें डिजोल्व हो सकता है, फैट में होगा या वाटर में होगा? मेरे दोस्तों जल्दी से बताइए, फटाफट से कमेंट में बताएँ। अगला क्वेश्चन देखिए, मिनी माता रोग का कारण है। मिनी माता रोग, मिनी माता रोग, तो मिनी माता जो रोग होता है वो होता है भाई साहब का पारा, जो क्या होता है मरकरी, क्या होता है मरकरी जो होता है उसके कारण क्या होता है आपका पारा जो होता है, इसकी वजह से क्या होता है मिनी माता, जिसको हम छोटी माता हम कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ा शानदार क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक है जो संक्रमण के कारण फैलता है? तो वह कौन सा रोग होगा? एक दूसरे के आसपास आने से फैलता है। गठिया रोग बिल्कुल नहीं होगा सर जी, कैंसर संक्रमण नहीं है भाई, मधुमेह भी नहीं है, मतलब डायबिटीज जिसको हम बोलेंगे, डिप्थीरिया, तो कौन सा होगा? डिप्थीरिया जो डिसीज होगा वो क्या होता है भाई, वो अभी संक्रामक रोग नहीं है, ये ऐसे आसपास आने से कभी भी नहीं फैलता। <clears throat> कौन सा? मधुमेह, कैंसर, गठिया, ये कैसा होता है? संक्रामक रोग है, मतलब आसपास आने से क्या होता है, फैल जाता है, मतलब वायु के माध्यम से, हवा के माध्यम से भी फैल सकता है, संक्रामक रोग है, एक दूसरे से छूने से भी फैल सकता है। पीत ज्वर संचारित किया जाता है। देखो पीत ज्वर जो होता है ना, इसको हम पीलिया की भी फॉर्म हम कह सकते हैं, और ये रिलेटेड होता है लीवर से, ठीक है जी, विशेष तौर पर ध्यान रखें, ये लीवर से रिलेटेड होता है। और भाई साहब किससे संचरित होगा, किससे फैलता है ये बीमारी? तो दोस्तों ये फैलती है, एक मच्छर होता है एंड्रीज, कौन सा होता है ये एंड्रीज, गलत लिखा हुआ है, ये एंड्रीज होता है, ये एंड्रीज मच्छर होता है जी, एंड्रीज मच्छर। और एंड्रीज मच्छर के काटने से एक डिसीज भी होती है जिसको हम बोलते हैं डेंगू। क्या होता है? डेंगू डिसीज जो होगा ये भी आपके एंड्रीज मच्छर के काटने से होगा। पीत ज्वर जो होगा ये भी किससे होगा? आपके मच्छर के काटने से होगा। मच्छर भी कौन सा? डेंगू। एक मच्छर होता है जिसको हम बोलते हैं मादा एनाफिलिज, मादा जिसको फीमेल मॉस्किटो बोलते हैं, मादा एनाफिलिज जो होता है, ये मादा एनाफिलिज जो मच्छर होता है ये फीमेल होती है, काटती है अंडे देने के लिए, और इससे होता है आपका मलेरिया। कौन सा होगा दोस्तों? मलेरिया जो डिसीज होती है वैसी होती है। इन्हीं अवस्था में क्या होती है, आपकी प्लेटलेट्स जो होती हैं, प्लेटलेट्स क्या हो जाती है, डाउन चली जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं, कम हो जाती हैं। तो प्लेटलेट डाउन भी होती है, मलेरिया टाइफाइड के अंदर ही होती है। आजकल देखा होगा आपने, पिछले जब कोरोना आया था तो कोरोना के अंदर ये सारी चीज़ें हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से विटामिन कौन सा है, इनमें से कौन सा विटामिन है सभी को पता होगा। लाइनों के कोई अम्ल नहीं होता, ये कोई विटामिन नहीं है। शायद साइट्रिक अम्ल भी नहीं होता, गुला-, गुलाटिमिन कुछ भी अम्ल नहीं होता, मतलब ये कोई विटामिन नहीं है। इसका मतलब क्या होगा, फॉलिक अम्ल। क्या होता है, फॉलिक एसिड जो होता है ये विटामिन बी का पार्ट है, और बी का भी पार्ट होता है आपका, ये भाग होता है बी नाइन या इलेवन, सॉरी क्या होता है नाइन और इलेवन जो विटामिन होता है इसको हम क्या बोल सकते हैं, फॉलिक अम्ल कहते हैं। अगला क्वेश्चन बड़ा शानदार क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्राय वायु के माध्यम से फैलता है, हवा के माध्यम से फैलने वाला कौन सा डिसीज होती है? तो प्लेग, हाँ जी, टाइफाइड, ठीक है जी, हैजा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों जो प्लेग होगा हाँ टाइफाइड ये भी नहीं है, हैजा भी नहीं फैलता है, किसके माध्यम से? वायु के माध्यम से। तो कौन सा होता है आपका? प्लेग जो बीमारी होती है, ये किससे फैल सकती है भाई साहब आपका? किससे फैलती है? किसके माध्यम से? वायु के माध्यम से फैल सकती है। ठीक है जी, तो ध्यान रखें, है ना, ध्यान रखें। टाइफाइड जो होगा ये हैजा जो होता है, पानी वानी जो पीने से क्या हो जाता है, हैजा फैल जाता है। अगले क्वेश्चन तरफ चलेंगे। आपने देखा होगा जो चूहा होता है, चूहा के काटने से भी क्या होता है, प्लेग फैलता है, चूहा से फैलता है, हवा के माध्यम से फैल जाता है। एक होता है रेबीज, और रेबीज जो होगा वो कुत्ता के काटने से, बंदर के काटने से, इनके काटने से क्या फैल सकता है आपका? रेबीज फैलता है मेरे दोस्तों। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है? अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है, जो आपकी प्रोटीन पाई जाती है दूध में होती है कैसीन प्रोटीन। कौन सी होती है? Casein. Direct question, casein, casein protein होती है। कैसीन प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम जो होता है वो रेनिन एंजाइम होता है, जो किससे निकलता है? स्टोमक से निकलता है, स्टोमक के गैस्ट्रिक ग्लैंड से निकलता है दोस्तों। किससे निकलता है? स्टोमक के गैस्ट्रिक ग्लैंड से एक एंजाइम निकलता है, रेनिन एंजाइम। रेनिन एंजाइम का काम होता है दूध में घुली हुई प्रोटीन कैसीन को पचाना, ठोस कैल्शियम पैराक्सिनेट में कन्वर्ट कर देता है भाई, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, छिली हुई सब्जियों में धोने से कौन सा विटामिन नष्ट होता है? आपने सुना भी होगा तो विटामिन सी। कौन सा नष्ट हो जाता है? विटामिन सी क्या होता है? धुली छिली हुई सब्जियों को आप धोते हो तो उसमें कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? वो हो जाता है vitamin C. Vitamin C, vitamin C का रासायनिक नाम बता दीजिए जल्दी से, क्या होता है? जल्दी से बता दीजिए। एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक अम्ल। कौन सा होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। ठीक है जी, एस्कॉर्बिक एसिड होता है भाई, एस्कॉर्बिक अम्ल होता है मेरे दोस्तों। ठीक है जी, आगे तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है? सभी को बड़ा आसान क्वेश्चन, दो सौ छह, दो सौ छह कितने होते हैं? दो सौ छह, सभी को पता है। देखिए हमें यहाँ क्वेश्चन लिख रहा हूँ, यदि हम टोटल मसल्स की हम बात करें, टोटल मसल्स, टोटल मसल्स की बात करें मनुष्य के अंदर तो वो होती है छः सौ उनतालीस टोटल। यदि मैं बोन की बात करूँ, ठीक है, इन एडल्टहुड, इन एडल्टहुड में तो वो होती है भाई साहब आपके तीन सौ। यदि मैं करूँ total bone, total bone, total bones in childhood, childhood तो वो होती हैं थ्री हंड्रेड अबव, तीन सौ से ऊपर। और यदि मैं कहूँ आपका सेंसरी, सेंसरी बोन्स या सेंसरी कॉलम जो होती हैं, सेंसरी बोन्स जो होती है, फिर नवजात शिशु हम कह सकते हैं, नवजात शिशु जो बच्चा पैदा होता है जब, तो ध्यान रखना उसमें नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या जो होती है वो होती है तीन सौ, ये आपकी होती है तीन सौ दो, छः, दो सौ छः तो दो सौ, ये हो जाती है दो सौ आठ। कितनी होती हैं? दो सौ आठ। तो विशेष तौर पर ध्यान रखें, यहाँ मैंने क्वेश्चन लिखे हैं सारे, ठीक है जी, मसल्स। ठीक है बच्चों, सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? वो होती है आपकी कौन सी? फीमर। सबसे छोटी होती है स्टेपिस। सबसे स्ट्रांग बोन होती है जौ की जबड़े की हड्डी होती है, और सबसे आपका जो स्वतंत्र हड्डी होती है वो होती है आपकी कौन सी, जो आपकी किस्म होती है, आपके गले में होती है, इसको हम बोलते हैं हायोड बोन, ठीक है। स्टेपिस होती है कान के अंदर, हायोड होती है गले के अंदर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध मिठास आती है? तो दूध मिठास जो आएगी वो बेटा ध्यान रखना, दूध में जो एसिड होता है वो लैक्टिक एसिड होता है, और दूध में जो प्रोटीन होता है वो कैसीन प्रोटीन होता है। तो ध्यान रखना, लैक्टिक, लैक्टिक, लैक्टिक कहाँ गया, लैक्टोज कहाँ गया, लैक्टोज क्या होता है, दूध मिठास जो होती है वो लैक्टोज के कारण होती है दोस्तों। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी थ्री, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य में टोटल हड्डियां जो होती हैं, देखो यदि मैं खोपड़ी ओवरऑल की बात करूं, यदि आपका जो स्कुल होता है S K U double L skull होता है, इसमें होती है ट्वेंटी नाइन। कितनी होती है टोटल बोन? टोटल बोन जो होती है ट्वेंटी नाइन होती है मेरे भाई, टोटल बोन जो होती है ट्वेंटी नाइन होती है। परंतु खोपड़ी का एक ऊपर वाला हिस्सा होता है ये वाला यहाँ, और ऊपर वाले हिस्से की मैं बात करता हूँ तो इसमें होती है आठ, और इनका नाम होता है क्रेनियम। क्या नाम है? क्रेनियम। ये क्रेनियम की बोन्स होती हैं जिनकी संख्या होती है आठ। आठ कितनी होती है दोस्तों? आठ। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बड़ा शानदार क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? अभी मैंने पिछले में बताया है, तो कितनी हो जाती है? दो सौ आठ। दो हड्डियां बढ़ जाती हैं भाई जब बच्चा पैदा होता है, नवजात शिशु छोटा बच्चा है। शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि सबसे स्ट्रांग कौन सी होती है? हम कह सकते हैं strongest bone, strongest bone, strongest bone, bone of human body, human body, ठीक है भाई। तो ह्यूमन बॉडी की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बोन होती है जबड़े की हड्डी होती है। जो होगा जो तो क्या होगा? जबड़ा, ठीक है जी। दो जो होते हैं आपके मैंडिबल और कौन सा होता है? मैंडिबल होता है, और एक कौन सा होता है? जल्दी से कमेंट करके बताइए फटाफट, ठीक है। एक मैंडिबल जो होता है और दूसरा कौन सा होता है, जल्दी से कमेंट बताइए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। शरीर की सर्वाधिक प्रबल हड्डी कौन सी होती है? तो जबड़े की हड्डी होती है। जल्दी से बता दीजिए फटाफट। एक क्वेश्चन है कि सर, शरीर की सुंदर हड्डी कौन सी होती है, जल्दी से बता दीजिए, जिसको हम बोलते हैं हंसली, जिसको हम बोलते हैं क्लेविकल बोन, ये सुंदर हड्डी होती है। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो पसली जिसको हम बोलते हैं रिब्स, भाई साहब टोटल रिब्स समझिए, टोटल रिब्स, जो टोटल रिब्स होती हैं है ना, टोटल रिब्स नंबर जो होता है, संख्या जो होती है टोटल रिब्स, ये होती है भाई साहब आपका ट्वेंटी फोर। और यदि मैं पेयर की बात करूं, जो जोड़ा होता है और जोड़े में जो होते हैं तो एक जोड़े में दो होते हैं तो ये होते हैं बारह, तो बारह दूनी चौबीस। देखिए टोटल आपको रिब्स पूछने लगे तो चौबीस होती हैं, परंतु कभी कभी एक हड्डी और बढ़ा दी जाती है, चौबीस प्लस एक इसको हम बोलते हैं पच्चीस, और जो ये हड्डी होती है इसको हम बोलते हैं भाई साहब स्टर्नम। क्या बोलते हैं? स्टर्नम एक बोन होती है जो आपकी छाती के अंदर होती है सीधी सीधी, ठीक है जी दोस्तों, तो ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है भाई साहब, अगला क्वेश्चन समझिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी, सबसे लंबी या सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो एक जांघ की या पैर की हड्डी होती है जिसको हम बोलते हैं फीमर। क्या बोलते हैं? फीमर बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? फीमर एक बोन होती है, ये सबसे बड़ी हड्डी होती है, जांघ की हड्डी होती है, ठीक है दोस्तों। ये कहाँ से, यहाँ से शुरू होगी और सीधा कहाँ तक, घुटना तक चलती है।
अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा एक बार थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। देखिए फेबुला ये आपके पैर के अंदर होती है, जो आपका पिंडली होती है ना, पिंडी तो इसमें होती है। और स्टेपिस जो होती है कान के अंदर होगी, ये कान के अंदर, ये पैर के अंदर, ठीक है जी। और टीबिया जो होती है फेबुला टीबिया, ठीक है, ये भी किसको होती है, पैर के अंदर, ठीक है। तो पिंडली के अंदर होती है फेबुला टीबिया। फीमर जो होती है जांघ की हड्डी होती है, एक हड्डी होती है, संख्या पूछ लेता है। स्टेपिस जो होती है कान के अंदर होती है, कान के मिडल पार्ट में पाई जाती है। और स्टेपिस की संख्या दो होती है कान में, मतलब एक कान में एक, दूसरे कान में दो, मतलब दो टोटल होगी ना, दो कान होते हैं तो एक और एक दो, तो टोटल ओवरऑल आपकी हड्डियाँ जो होती है दो सौ छः, आप उनको कर सकते हैं, ठीक है जी दोस्तों, ध्यान रखें। तो कान के अंदर, एक कान के अंदर टोटल हड्डियाँ होती है तीन, दो कान के अंदर छः। तो विशेष तौर पर ध्यान रखें, कान में हड्डियों की संख्या आपसे पूछने लगे तो ओवरऑल टोटल होती है छः और एक कान में होती है तीन। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, तो सभी को पता है कान के अंदर पाई जाती है, स्टेपिस हड्डी होती है। कौन सी होती है? स्टेपिस। अच्छा ये तो होती है स्टेपिस, ये स्टेपिस होगी, चल चलो मान लिया। अच्छा सबसे छोटी मांसपेशी आपसे पूछने लगे, सबसे छोटी मांसपेशी, सबसे छोटी मांसपेशी आपसे पूछने लगे तो बताओ कौन सी होती है? तो इसकी बहनी होती है, हम कह सकते हैं ये होती है स्टेपीडियस। क्या होती है? स्टेपीडियस। ये स्टेपीडियस होती है भाई, ध्यान रखें, स्टेपीडियस होती है, कान के अंदर ही पाई जाती है, सबसे छोटी मांसपेशी होती है। और सबसे बड़ी मांसपेशी, सबसे बड़ी मांसपेशी, तो सबसे बड़ी जो मांसपेशी होती है भाई वो होती है आपकी ग्लूटस मैक्सिमस, ग्लूटस मैक्सिमस भाई ये सबसे बड़ी मांसपेशी होती है और ये होती है कूल्हे के अंदर, कूल्हे के अंदर सबसे बड़ी मांसपेशी पाई जाती है ग्लूटस मैक्सिमस। सबसे छोटी मांसपेशी होती है स्टेपिडियस। और भाई साहब कान के अंदर सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस, और कान की भी शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन बड़ा शानदार, थर्टी नाइन क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी, तो मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कौन सी है भाई साहब, कैसी होती है? तो कीकल नहीं होती है भाई साहब, ये होती है खोखली, सीधी ध्यान रखना, खोखली होती है, बिल्कुल नहीं होती है, ठीक है। तो ध्यान रखना खोखली होती है मनुष्य के शरीर की पैर की हड्डी जो होती है, क्योंकि इसमें अंदर क्या भरा हुआ होता है आपका, होता है आपका जिसको हम बोलते हैं बोन मैरो। क्या होता है? बोन मैरो इसके अंदर होता है। बोन मैरो का काम होता है आपके आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट सभी का निर्माण करने का काम होता है। तो विशेष तौर पर ध्यान रखना थर्टी नाइन का जो क्वेश्चन होगा वो कौन सा होगा? एक खोखली होती है भाई साहब। कैसी होती है पैर की हड्डी? खोखली होती है। निम्नलिखित में से कौन मानव के पैर की हड्डी नहीं है? मतलब इनमें से कौन सी ऐसी है जो मानव के पैर की हड्डी नहीं होती है? तो ध्यान रखना फेबुला, टीबिया दोनों पैर के अंदर होती हैं, ये भी होती है, ये भी होती है, फीमर भी होती है, फिर तो जांघ की हड्डी होती है, तो कौन सा? ह्यूमरस। और ह्यूमरस पाई जाती है आपके, आपके पाई जाती है कंधे में, कंधे की हड्डी है भाई, कैसी है? कंधे की हड्डी जो होती है वो कौन सी होती है? ह्यूमरस होती है, ठीक है जी, ह्यूमरस होती है। और ये यहाँ से, कहाँ से, यहाँ से लेकर, यहाँ से लेकर और यहाँ तक होती है, ध्यान रखना। तो एक हड्डी होती है, एक इधर होती है, और आपका क्या होती है, एक इधर होती है। तो ध्यान रखना विशेष तौर पर दो हड्डियां होती हैं, एक हाथ में एक होती है, तो ह्यूमरस होती है भाई, ध्यान रखें विशेष तौर पर। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी है भाई साहब? लेंथ की हड्डी कौन सी होती है, सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है दोस्तों? तो ध्यान रखना वही होती है, जंग की हड्डी होती है। कितनी होती है? जंग की हड्डी सबसे बड़ी हड्डी होती है भाई, ध्यान रखना। जल्दी से मुझे बता दीजिए। अच्छा एक बताइए मुझे कि शरीर का सबसे बड़ा अंग क्या होता है? शरीर का सबसे बड़ा अंग, शरीर का, शरीर का सबसे सबसे बड़ा बड़ा अंग, तो शरीर का सबसे बड़ा अंग जो होता है वो होता है जी त्वचा, स्किन। क्या होती है जी? स्किन। अच्छा आप बता दीजिए शरीर का सबसे व्यस्त अंग कौन सा होता है, शरीर का सबसे बिजी ऑर्गन कौन सा होता है? तो वो होता है आपका हार्ट होता है दोस्तों। क्या होता है? हार्ट होता है। अगला क्वेश्चन तरफ चलते हैं, फोर्टी टू क्वेश्चन है, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो टीबिया जो होती है पैर के अंदर पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है? टीबिया और फेबुला, ये पिंडी के अंदर जो पिंडली है जिसको हम बोलते हैं, इसके अंदर पाई जाती है फेबुला टीबिया, दोनों ऐसे रोटेट करके रखती हैं। ऐसे यहाँ पर आपकी दो हड्डियाँ पाई जाएंगी, इसमें ध्यान रखना, इसमें दो हड्डियाँ होती है, किधर होती है किधर होती है नीचे, और ऐसी आपकी पिंडली में होती है। तो टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो किसमें पाई जाएगी? टैंग, टांग जिसको हम बोलते हैं, फुट जिसको हम बोलते हैं, पैर के अंदर पाई जाएगी। ठीक है जी, तो ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है भाई साहब, क्वेश्चन नंबर 43, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में होता है? मतलब होल डाइजेशन ऑफ फूड कहाँ पर होगा? सब भोजन का संपूर्ण पाचन कहाँ पर होता है? तो ध्यान रखना भोजन का संपूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है, जिसको हम बोलते हैं small, small intestine, intestine, small intestine होता है, छोटी आंत बोलते हैं। इसकी लेंथ जो होती है छः से साढ़े छः मीटर, ठीक है जी, छः से साढ़े छः मीटर होती है। एक होती है large intestine, large intestine, large intestine होती है, इसकी लेंथ जो होती है दो से ढाई मीटर, ठीक है जी। और ओवरऑल फूड पाइप की लेंथ आपसे पूछने लगे, फूड पाइप की जो आपका फूड पाइप होता है इसकी लेंथ आपसे पूछने लगे तो ये होता है बत्तीस फीट, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखें भाई। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो बीस दांत होते हैं जो क्या होते हैं, दो बार विकसित होते हैं, ठीक है बच्चों। दांतों से संबंधित जो वीडियो है आप पिछली क्लास में जाकर देखें, मैंने टीथ का एक टॉपिक पूरा डाला हुआ है और बड़े एक्सप्लेन अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, आप जाकर देखें। जिसको भी टीथ से संबंधित जो प्रॉब्लम है आप वहां जाएं, सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको यूट्यूब के उस चैनल पर आपको मिलेगा, ध्यान रखें भाई साहब। तो उस वीडियो पर आप जाएं, टीथ का मैंने टॉपिक डाल रखा है भाई। मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है? तो ध्यान रखना ये होता है आपका कौन सा परावटु हार्मोन्स होता है, या हम कह सकते हैं, ठीक है जी, ये होता है आपका, एक होता है थायराइड, एक होता है पैराथायराइड। ये दो आपकी क्या होती हैं, ये आपकी ग्लैंड्स होती हैं, जिसको हम बोलते हैं थायराइड, और एक होता है पैरा थायराइड। ये दो ग्रंथियां होती हैं, एक गले के अंदर, गले के सामने ये वाली है, और इसके जस्ट पीछे होती है ये, ठीक है, नेक के अंदर जो होती है, नेक में सामने होती है, ये गले में होती है, ये तो थायराइड होती है, इसके जस्ट पीछे होती है पैराथायराइड। तो ध्यान रखना, इससे हार्मोन्स निकलता है थायरॉक्सिन हार्मोन्स, और इससे निकलता है पैराथायरॉक्सिन हार्मोन्स, जिसको हम बोलते हैं परावटु, हिंदी में इसको हम क्या बोलते हैं, परावटु। तो ध्यान रखना इसका आंसर क्या होगा, तो इसका काम होता है कैल्शियम की कमी को पूरा करना है, कैल्शियम जब ज़्यादा बढ़ जाएगा तो उसको निकालता है, और कैल्शियम की कमी होती है उसको अंदर गेन करता है, ध्यान रखना ब्लड के अंदर। मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है, मतलब डाइजेशन का जो काम नहीं करे वो कौन सा नहीं है? तो ध्यान रखना ट्रिप्सिन होता है सर, पेप्सिन भी होता है, टाइलिन भी होता है, गैस्ट्रिन, तो ध्यान रखना गैस्ट्रिन होता है, ठीक है, क्योंकि ये गैस्ट्रिक गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती है मेरे भाई, गैस्ट्रिक ग्रंथियां होती हैं, गैस्ट्रिक जूस जो इससे निकलता है, क्या निकलता है इससे? इससे निकलता है गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिक जूस निकलता है, ठीक है जी भाई। ट्रिप्सिन भी एक एंजाइम होता है जिसका काम होता है प्रोटीन का पाचन करना। क्या करता है? प्रोटीन का पाचन। पेप्सिन जो होता है ये क्या करता है? प्रोटीन, पेप्सिन और रेनिन दो एंजाइम होते हैं, इसका भी काम होता है प्रोटीन का पाचन। खाना तो है प्रोटीन आपका, ठीक है, प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, फैट हो गया, और टाइलिन जो होगा ये काम करता है स्टार्च का पाचन। स्टार्च या हम कह सकते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, ऐसे लगा लो कार्बोहाइड्रेट, जो कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन होगा वो कौन करता है? टाइलिन। तो विशेष तौर पर ध्यान रखें कौन सा होगा इसका आंसर? गैस्ट्रिन। तो मानव पाचन तंत्र में कौन है नहीं होता? गैस्ट्रिन। मुख में मंड का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? इसका मतलब जो आपका मंड जो होता है इसको हम बोलते हैं स्टार्च, और स्टार्च को, इसको शर्करा को हम क्या कर सकते हैं? ये मंड होता है स्टार्च, इसको हम बोल सकते हैं माल्टोज। कौन कन्वर्ट करेगा? ये होता है भाई साहब आपका टाइलिन। कौन सा होता है? P T Y L I N, ये टाइलिन एंजाइम होता है जो काम काम करेगा, स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करने, करने, करने का काम करेगा। इसको हम बोलते हैं मंड को, इसमें शर्करा में हम कह सकते हैं या माल्टोज में कन्वर्ट करने का काम करता है। अगले क्वेश्चन तरह चलेंगे। मानव की पाचन नली, फूड पाइप जिसको हम बोलते हैं, लगभग कितने फीट लंबी होती है? What is the length of food pipe of human body? मनुष्य के शरीर की जो फूड पाइप, जो भोजन नली होती है, उसकी लंबाई कितनी होती है? तो ये होती है भाई बत्तीस फीट। कितनी होती है? बत्तीस फीट, या हम कह सकते हैं नौ मीटर। क्या कह सकते हैं? नौ मीटर कहेंगे। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ओवरऑल ये यहाँ से काउंट होती है और जिसमें छोटी आंत और बड़ी आंत सभी को काउंट किया जाता है, पता है ना आपको? क्योंकि लगभग आपका जो छोटी आंत है, छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन है, इसकी लेंथ होती है छः मीटर हम कह सकते हैं, छः से साढ़े छः मीटर, ठीक है जी। और बड़ी की क्या होती है? बड़ी की, बड़ी आंत जो होगी इसकी हम लगभग कह सकते हैं दो मीटर हम कह सकते हैं, दो या ढाई मीटर हम कह सकते हैं, ठीक है, दो या ढाई मीटर हम कह सकते हैं। और भाई साहब आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक भी कुछ ना कुछ लेंथ बनती होगी जो स्टोमक तक जाएगी, वो लगभग आप लगा लेना तो छः सात आठ, तो लगभग नौ मीटर के आसपास बनती है, ठीक है जी, क्योंकि इसकी भी लेंथ होती है कुछ ना कुछ। अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम, मतलब दूध में प्रोटीन जो होती है उसको पचाता है कौन? तो भाई साहब ये होता है रेनिन एंजाइम। कहाँ होता है? ये रेनिन एंजाइम होता है, रेनिन, ठीक है जी, रेनिन एंजाइम होता है। दूध के अंदर प्रोटीन होती है, दूध की प्रोटीन का नाम बता दीजिए, तो दूध की प्रोटीन का नाम होता है कैसीन। और कैसीन प्रोटीन को पचाने का जो काम करता है, जो काम करता है वो कौन सा होता है? कैसीन प्रोटीन जो होता है उसको पचाने का जो काम करेगा वो रेनिन एंजाइम होता है। और ये कहाँ से निकलेगा? ये निकलता है भाई साहब का गैस्ट्रिक, इससे गैस्ट्रिक जूस से, ठीक है जी। जो गैस्ट्रिक जूस होता है ना, गैस्ट्रिक रस जो होता है उससे निकलता है, और गैस्ट्रिक जूस निकलता है वो आपको किससे निकलता है? अमाशय से, पेट से निकलता है, ठीक है जी। ये ऐसे होते हैं आपके ट्रिप्सिन इरेप्सिन एंजाइम होते हैं, जिससे किससे निकलते हैं? अग्नाशय से, पेनक्रियास से, और किससे निकलेंगे? आपके छोटी आंत से। एक होता है पेप्सिन, और पेप्सिन भी जो होता है ये किससे निकलता है? इसी से निकलता है, गैस्ट्रिक जूस से निकलेगा, ठीक है जी। पेप्सिन का काम होता है प्रोटीन को पेप्टोन में तोड़ने का काम। चलिए आगे तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ा ही शानदार क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन रहेगा आपके सेशन का। पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं होता, मतलब डाइजेशन का हेल्प जो नहीं करता है या डाइजेशन का एक मेन पार्ट नहीं है, वो कौन सा है? तो भाई साहब देखिए, यकृत होता है सर जी, आंत भी होती है, पित्ताशय होता है, कॉर्निया भाई साहब ये तो आइज का पार्ट है मेरे दोस्तों, ये तो आइज का पार्ट है, ये कहाँ डाइजेशन करेगा? तो आंख का पार्ट होता है। वैसे रियल में हम बात करें तो यकृत में पाचन नहीं होता, ना ही पित्ताशय में पाचन होता है। पाचन जो होता है वो आंत के अंदर होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है पाचन। बस यकृत से पित्तरस निकलेगा, क्या निकलेगा? जिसको हम बोलते हैं बाइल जूस। जो बाइल जूस का सिक्रेशन होता है वो किससे निकलेगा? पित्तरस जो होता है वो पित्तरस किससे निकलता है? आपके लीवर से निकलेगा। आंत जो होती है इससे भी रस निकलता है। पित्ताशय जो होता है, पित्ताशय का काम होता है, ये पित्ताशय जो होता है ये आपका, जिसको हम बोलते हैं गॉल ब्लैडर, क्या बोलते हैं? गॉल ब्लैडर हम बोलते हैं। इसमें आपका पित्तरस इकट्ठा होता है, इसकी शेप नाशपाती के आकार होती है। तो भाइयों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लग रही है भाई साहब, हमें मोटिवेशन मिलेगा एक काम से, तो भाई प्लीज़ जा करके जो सब्सक्राइब का जो आपका लिंक आ रहा है भाई उसको चैनल को जल्दी से फटाफट से सब्सक्राइब करें। और इसी प्रकार की वीडियो हम आपके सामने लाते रहेंगे। आपसे वादा है सारे क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम रिलेटेड रहेंगे और एक भी क्वेश्चंस हम बाहर नहीं जाने देंगे और पूरा का पूरा सिलेबस हम आपको विदाउट किसी भी चार्ज के या किसी भी कॉस्ट के आपको यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड कराया जाएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।